हेलो फ्रेंट्स हो यू यू यह वीडियो में जो बना रहा हूं इसमें मैं समझाना चाहता हूं कि अगर आप कभी भी कैमरा यूज करते हैं तो कैमरा यूज करने के लिए बाई डिफाल आपके में अल्रेडी होता है लैप्टोप हो डेक्स्टॉप हो विंडो का मैक हो तो मैक का होता है मगर यहां पर मैं जो सॉफ्ट्यर के बारे बता रहा हूं वह यू कैम 8 है आप इसका लेक्टेस वर्जन भी है डाउनलोड कर सकत है तो मेरे पास इसमें you can mate है तो इसकी खास बात यह है कि जब स्क्रीन चालू करोगे तो यह देखे सामने जो दिख रहा है वही है ओके नाओ इसके साथ साथ कुछ फ्रेम्स आपको मिलते हैं तो सबोस इफ यूँआं टो चैंज दा फ्रेम्स यू कें चैंज फॉम यह तो यह सारी चीज़े आपे बन दी लाइक देस वन तो इस टैपी कुछ एंगल्स आपको दिखेंगे जहां से आप डिफरेंट टेप आप यह नो वीडियो सुटिंग्स कर सकते और बता सकते और यह सारी चीज़े रिकार्डिंग हो रही है अब इसमें अभी मैं इसमें रिकार करना चाहते है तो वह भी इसमें टोटली कैप्चर हो जाता है इसके लावा यहां पर आप देखेंगे तो इसक्रीन सॉट्स है मतला आप एक मुवीजे पिचर्स यहां पर डाउनलोड कर सकते हैं अब यहां पर और कुछ भी देखते हैं कुछ बहतर है जैसे यह देखिए तो यह देखे हैंगे ईह सारी चीजे स्टाईल से आप सारी चीजें कैप्चर कर सकते हैं और अगर आप एस्टूडेंट काम कर रहे है या कर दो यह सारी चीजे आपके काम में आएंगे यह देखिए अइशा लह रहा है की, है विटी कॊनध यहा यहा विड़की है deber 20عت दांस कुछ तो आप यह देख रहे हैं यहां इस पर गार से आप यहांसे जाएंगे अगर क्लिक करते हैं तो यूकेम वाले यहां पर देते हैं आप इसे डाउनलोड करेंगे तो वह इसमें इस्टॉल हो जाएगा तो बहुत सारे इफेक्ट्स यहां पर अल्रेडी होते हैं तो क्योंकि मैं सिर्फ समझाने के लिए यूज किया है मैं इसका यूज करता नहीं हूँ तो इसके मुझे जरूरत नहीं है इसकी यहां पर जाओगे तो आप देख रहा है आपको यूपी मनलब स्काइप के लिए यूज कर सकते हैं यहां पर जाओगे तो आप देख रहा है कि यह स्क्रीन में थोड़ी सा आप ब्राइटनेज आटो लाइटिंग्स यह आटो लाइटिंग कर दिसने इसको मैं हटा देता हूं और यहां पर जाओगे तो आप देख रहा है noise के स्काइप कर सकते हूं मैं यहाँ पर लाइटिंग कर लेता हूं ताकि सुनीन है तो यह brightness है, थोड़ी सी brightness कम हो सकती है और जादा हो सकती है अगर आपको करना है तो जगर यह brightness कम जादा करते है तो थोड़ी सा time लेता है और उसे ठीक कर देता है contrast होता है यहाँ पर, तो contrast क्या करेगा आपका देखना जैसे यह थोड़ी सा color dark कर देता है थोड़ी सा टाइम लेगा होने में, यह देखिए, रेंडर होता है, थोड़ी सा, तो यह color dark हो गया, मैं फिर से कम कर देता हूँ, फिर यह auto का है, अगर आपको off रखोगे, on रखोगे, तो automatically आपकी lighting के साब से यह सारी चीज़े ले लेता है, तो यह तो हो गई है, सारी चीज़े, और क्या है यहां पर यहां पर आप जाओगे, तो देखिए, जूम करना है अगर आपको, तो you can zoom the things also, थोड़ी सा time लेता है, तो यह zoom in, zoom out कर सकते हैं आप यहां से, इसे advance आप करोगे, तो यह देखिए, इडवांस की brightness थोड़ी सा, जाके कम कर सकते हो, contrast बढ़ा सकते हैं, camera की है, camera का zoom level आप ज्यादा बढ़ा सकते हो, कोई भी चीज़ एफेक्ट होगे, तो थोड़ी सा time लेगा, apply करूँगा, मैं यहां पर, okay कर दूँगा, तो अभी जो भी नया मैंने लिया था, वो सारी तो इसकी basic thing है, यहां से आप अठा सकते हैं इसे, तो यहां पर जाओंगा, तो आपको दिख रहें different type of cartoons और तो, hello, how are you, darling, यह देख रहे हैं, तो, just a minute, it will capture the, you know, things, and, yeah, तो बहुत अच्छा है, funny way के कोई videos बनाने हैं, तो आप अच्छे से बना सकते हैं, और यह रा, micromax का you know, boom, yeah, तो बहुत सारी चीज़े, ha, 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 me, यह सारी चीज़े यहां से ले सकते हो, funny way में, अगर आपको ऐसा, you know, आप कहीं पर student हैं, और आपको लगता कोई नई चीज़ बनानी हैं, तो आप यह कर सकते हो, yes, yes, तो यह सारी चीज़े थी, मैं सोच आपको बता हूँ यहां पर आप देखेंगे, तो यह देखिए, effects, फिर यहां पर हम जाते हैं, तो बहुत काफी अच्छी effects हैं, आप थोड़ी बहुत use कर सकते हैं, इनका, you know, समझाने के लिए, कुछ करने के लिए, कुछ video effects के लिए, यह क्या alien गिर रहे हैं, यह तो diamond है, यह कर सकते हो, यहां पर देखिए, filters है, यह बोजब अच्छा लगता है, इसमें से, इसमें से यह मैं हटा देख सकता हूँ, तो यहां से आप जाके फिर, click करके, नए effects, download कर सकते हो, तो यहां पर मैं filters में जाता हूँ, which I really find good, तो मुझ इसमें वो cancel कर देता है, तो यह आप ऐसा videos बना सकते हो, और video बनाते समय भी आप यह सारी चीज़े खटी कर सकते हो, यहां, तो काफी अच्छी चीज़े दिये गई है, इसमें software में, UKM8 है यह, आपको मैं बता दूँगा इसके बाद कि download कैसे करते हैं, इसे और यह better काम करत बnd गता है, आप देख रहे हैं आसथ है यह परानी मीचल बाव, यह सारी चीज़े ख़ Seriously, कि δिकार्शन देख़ने है क्या है, तो यहां पर जाओगा तो जुं, दाऊं, डाूँ, टॉं, टूं, टॉं, टॉं – टॉंटू NEW P wardrobe में हूँ तो यह थोड़ी से एफेट से हैं वनी व्यू है काफी मज़ा आता है मुझे इतना मज़ा नहीं आया यह देखिये आउव आउव ताउव ताउव सो इफ यू नीद तो अंडर्स्टेंड थिंग्स तो आप देख रहे हैं वह सारी फ़नी चीज है अच्छी चीज है आप कर सकते हो कुछ भी नहीं करने से अच्छा है कि कुछ तो करो और बैटर है समझ में आ गया भाईया तो यह सारी चीज है जो अच्छी लगती है और आपको पता चुका हूँ इसके लिंक भी है जो डारेक्ट आपको लिंक में पहुचा देता है काफी चीजे है इसकी जो नए आते रहते फ्रेम वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो तो फिर यह सब चीजे हुआ यहां पर फ्रेम में आ जाता हूँ मैं और आपको हटाना है कोई चीज तो आप अठा सकते हो यहां से तो यह बेसिक चीजे मैं आपको बताना चाहता था इसके लावा यहां पर इस टाइप के तोरी फिल्टर्स भी है यह यह जो एफेक्ट नहीं थी किसमें चारों तरफ से यह आ जाता है तो यह चीजे मैंने आपको बता दी है अभी यहां पर देखोगे आप केमरा है capture है library में जा सकते हो desktop capture कर सकते हो तो suppose I want to record the audio and मैं चाहता हूँ यहां पर desktop recording भी हो तो यहां पर जाके desktop recording कर सकता हूँ presentation आप रिकार्ड कर सकते हो बना सकते हो dual camera अगर दो camera है आपके तो भी आप यूज़ कर सकते हो आगे पीछ इसके तो यह basic चीज थी जो मैंने आपको बता दी है HD effects आप यहां से ले सकते हो तो आपके जो videos है better आ जाएगा तो यह है कुछ चीजें इसकी हैं जो काफी अच्छी लगती है मुझे मैं अभी जो use कर रहा हूँ यह meeting कर रहा हूँ यहां पर यह webinars भी है आपके पस जो सही डंग से काम करता है तो आपको अगर यह चीज़ए download करना है यह software तो मैंने तो यह use करना है नहीं अगर आप चाहते हो कि यह software आप use करो तो आपको कहां पर जाना है बता देता हूँ तो यह है getintomybc.com एक साइड है तो आप वहां पर जाहिए भी आराम से देखिए यह download कर लीजे यूके मेट आपको मिल जाएगा और बढ़िया से आप use करिए अच्छा है थोड़ी सुरुआत होगी थोड़ी funny way में तो आप अगर वीडियो यूट्यूब कैमरास कुछ करना चाहते हैं ऐसा तो आप इसका ज़रूर use करिए thank you so much